Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Reasoning के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं वही क्वेश्चन कराता हूं जो सेट पैटर्न के क्वेश्चन होते हैं, एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन होते हैं। और मैं Reasoning के वीडियो पार्ट वाइज भी बना रहा हूं। यदि आपने कोई भी पार्ट नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में Reasoning पार्ट के नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उसमें आपको पार्ट वाइज सभी वीडियो मिल जाएंगे, वहां से देख लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका देखिए यहाँ पर दिया गया है तीन सौ पैंसठ का संबंध नब्बे से, तो इन दोनों में दोस्तों क्या संबंध बन रहा है, वही संबंध आप यहाँ पर बनाएंगे। तो देखिए तीन सौ पैंसठ है, यहाँ पर एक बड़ी संख्या है और यहाँ पर एक छोटी संख्या है। यहाँ पर बड़ी संख्या है तो यहाँ भी छोटी संख्या आएगी, ऑप्शन में भी छोटी संख्या दे रखी है। तो देखिए तीन सौ पैंसठ है, मतलब तीन है, छः है और पाँच है, इसका संबंध बनना नब्बे से। तो आप क्या करेंगे, तीनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए। तीन छिंग अठारह होता है, अठारह पंचे नब्बे हो जाएगा, मिल गया आपको नब्बे। अब देखिए यहाँ पर क्या है, छः है, दो है और तीन है, तीनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दो। जब यहाँ पर आपस में मल्टीप्लाई किया है तो यहाँ भी मल्टीप्लाई कर दो। क्लियर है, छः दूनी बारह, बारह तेईस कितना हो जाएगा, छत्तीस आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। यहाँ पर कौन सी संख्या आएगी, छत्तीस आएगी दोस्तों। क्लियर है, उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आप सभी को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन करने से पहले तो कठिन लगता है, लेकिन जब सॉल्यूशन मिल जाता है दोस्तों तो फिर सोचते होंगे कि ये तो बहुत आसान था। ऐसा ही तो सोचते होंगे कि ये तो बहुत आसान क्वेश्चन था, लेकिन खुद से करना सीखिए दोस्तों। मैं बार बार कहता हूँ खुद से प्रैक्टिस किया करिए। क्लियर है, आप देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, पांच लड़के ए बी सी डी तथा ई एक पंक्ति में हैं। ए बी की दाईं ओर है और ई बी की बाईं ओर है, लेकिन सी की दाईं ओर है और ए डी की बाईं ओर है। यह बताइए कि बाईं ओर से दूसरा लड़का कौन है। क्लियर दोस्तों, ये पूछा गया है। तो देखिए बहुत आसान क्वेश्चन होते हैं ये। पांच लड़के हैं A B C D E, clear है। अब इसमें क्या क्या रहा है, जो आपका ए है वो बी की दाईं ओर है। जो आपका, मैं यहाँ पर ए लिख देता हूँ, जो आपका यहाँ पर ए है वो कहाँ पर है, बी की दाईं ओर। दाईं ओर का मतलब क्या है दोस्तों, दाईं ओर आपका ये वाला होगा। क्लियर है, आपके सीधे हाथ की तरफ दाईं ओर होगा और आपके उल्टे हाथ की तरफ बाईं ओर होगा। क्लियर दोस्तों, यहाँ तक बात समझ में आ गई। जो आपका ए है वो बी की दाईं ओर है और आपका ई बी की बाईं ओर है। जो आपका ई है वो बी की कहाँ पर है, बाईं ओर। जो आपका ई है वो कहाँ पर है, बी की किधर है, बाईं ओर है। कौन, ई। क्लियर, आपका जो ई है वो बी की बाईं ओर है, लेकिन सी की दाईं ओर है। जो आपका ई है वो बी के बाईं ओर है, लेकिन सी के दाईं ओर है। सी के किस तरफ है, दाईं ओर है। आपका ई बी के बाईं ओर है और सी के दाईं ओर है। यहाँ तक बात समझ में आ गई। और जो आपका ए है वो डी की बाईं ओर है। जो आपका ए है वो कहाँ पर है? डी के बाईं ओर। बाईं ओर का मतलब आपके उल्टे हाथ की तरफ। क्लियर दोस्तों? तो आपके पांचों लड़के क्रम वाइज बैठ चुके हैं। अब आपसे ये क्या पूछा गया है, यह बताइए कि बाईं ओर से दूसरा लड़का कौन है। बाईं ओर से मतलब इस तरफ से दूसरा लड़का कौन है दोस्तों? ई है। तो ई आपके क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है? यदि दाईं ओर से पूछता तो दाईं ओर से कौन सा होता? ए हो जाता। यदि बाईं ओर से पहला लड़का पूछता तो सी होता, दाईं ओर से पहला पूछता तो डी होता। यदि पूछ लेता बीच में कौन बैठा है तो बीच में आपका बी बैठा है, बी आपका सही हो जाता। क्लियर दोस्तों, क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक टोकरी में कुछ फूल हैं और हर मिनट बाद वे दुगने हो जाते हैं। तीस मिनट बाद टोकरी भर जाती है, तो कितने मिनट बाद टोकरी आधी भरी हुई थी? अब देखिए स्टूडेंट क्या गलती करता है, तीस मिनट में टोकरी भर जाती है तो आधी कितने में भरेगी? पंद्रह में भरेगी। ऑप्शन पंद्रह पे सही कर देंगे और वो सोचते हैं उनका आंसर सही हो गया, लेकिन ये गलत है दोस्तों। क्लियर है? देखिए एक मिनट में वो दुगनी हो जाती है। क्लियर है? टोकरी जब आधी भरी होगी, आधी टोकरी जब यहाँ पर आधी भरी होगी तो वो अगले मिनट में पूरी भर गई होगी। क्लियर है कि नहीं? अब देखिए टोकरी कब भरी हुई है पूरी, यहाँ पर टोकरी पूरी तीस मिनट में भरी हुई है, तो इसके आधी कब होगी? उनतीस मिनट में होगी। दोस्तों जब आधी उनतीस मिनट में होगी, जब अगली मिनट में क्या हो जाएगी? डबल हो जाएगी। आधी भरी है उनतीस मिनट में, लेकिन जब एक मिनट हुआ तो आधी की कितनी हो जाएगी? पूरी हो जाएगी, क्योंकि क्या हो जाता है वो एक मिनट में दुगनी हो जाती है। यही तो कह रहा है क्वेश्चन में कि हर मिनट बाद वे दुगने हो जाते हैं। जब टोकरी आधी भरी हुई थी, क्लियर है, जब टोकरी आधी भरी हुई थी और उसके अगले जस्ट मिनट में वो क्या है, पूरी भर गई है, तो भरी कितने में ये आपको दिया गया है तीस मिनट में, तो इसके आधी कब होगी? उनतीस मिनट में होगी। उनतीस मिनट ऑप्शन नंबर सी आपका दोस्तों यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए यहाँ पर नंबर एनालॉजी से क्वेश्चन पूछा गया है, जीरो वन है थर्टी सिक्स है, तो जीरो वन का संबंध यहाँ पर थर्टी सिक्स से दिया गया है, तो जीरो टू का संबंध यहाँ पर क्या बनेगा? क्लियर है? देखिए आपको करना क्या होगा इसमें, जीरो वन दिया गया है मतलब वन दिया गया है, वन में आप प्लस कर दीजिए कितना, पाँच प्लस कर दिया कितना हो जाएगा दोस्तों, ये छः हो जाएगा, छः का कर दीजिए स्क्वायर कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा ये वाला। एक में हमने कितना प्लस किया है पाँच, तो दो में भी हम कितना प्लस कर देंगे, दो में भी पाँच प्लस कर दीजिए, कितना हो जाएगा सात, सात का स्क्वायर कर दीजिए, सात का स्क्वायर कितना उनचास, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। मैं पहले ही कह रहा था दोस्तों, जब क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है तब आसान लगता है, लेकिन जब सॉल्व नहीं होता है उससे पहले क्वेश्चन कठिन लगता है। इसलिए कहता हूं अपना दिमाग लगाया करो, प्रैक्टिस किया करो, प्रैक्टिस करोगे तभी आपकी कैलकुलेशन फास्ट होगी। क्लियर दोस्तों? अब देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है आपका, यदि two six four star two बराबर छः दिया गया है तथा eight seven zero star three बराबर ग्यारह हो तो seven three five star five बराबर क्या होगा? जो संबंध यहाँ पर बनेगा वही यहाँ पर बनेगा, उसी संबंध से ये सॉल्व होगा। क्लियर है? देखिए क्या दिया गया है, टू सिक्स फोर आपको दिया गया है। यदि इस टू सिक्स फोर को हम इस दो से डिवाइड कर दें, क्लियर है, इस दो से कर दें डिवाइड, तो कितनी बार जाएगा, दो एकम दो, दो तिहाई छः, दो दूनी चार बार कट गया। अब देखिए ये आपका यहाँ पर छः दिया गया है तो एक और तीन कितना हो गया, चार, चार और दो कितना हो गया, छः, मतलब आपका जो छः है वो इन संख्याओं से मिलकर के बना है। इस तरीके से यहाँ पर भी सॉल्व करके देखते हैं कितना है, आठ सौ सत्तर है। इस दो से डिवाइड किया था इसको, इसको क्या करेंगे, इस तीन से डिवाइड करेंगे, कर देते हैं दोस्तों तीन से डिवाइड, कितनी बार जाएगा, तीन दूने का छः हो जाएगा, दो बचेगा सत्ताईस, तीन निमे का सत्ताईस हो जाएगा। क्लियर है? और एक यहाँ पर जीरो दिया गया है तो जीरो भी चलो लिख लेते हैं। क्लियर है? इन सबको प्लस किया था, ये वाली संख्या मिली थी, तो इन सबको प्लस करेंगे, दो और नौ कितना हो जाएगा, ग्यारह, ग्यारह में जीरो जोड़ेंगे तो तब भी ग्यारह ही रहेगा, तो क्या मिल जाएगा दोस्तों आपको, ग्यारह मिल गया ये वाली संख्या। अब इसी ट्रिक को आप यहाँ पर लगा दीजिए, कितना दिया गया है, सात सौ पैंतीस दिया गया है, कितने से डिवाइड करेंगे, पाँच से करेंगे, कर दीजिए पाँच से डिवाइड, कितनी बार जाएगा, पाँच एकम पाँच, दो बचेगा तेईस हो जाएगा, पाँच चौके बीस, तीन बचेगा, पैंतीस हो जाएगा, पाँच सत्ते पैंतीस। इनको सबको जोड़ दो, एक और चार पाँच, पाँच और सात कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। यही दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। बारह किस ऑप्शन में दे रखा है, डी ऑप्शन में दे रखा है दोस्तों, तो यही क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? उम्मीद करता हूं जितने भी क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में कराए हैं सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।